आज यहाँ पे आए हुए सभी मंत्रीगन, सभी MLA, सभी सांसर्द, सभी कांसलर्ज और आम आदमी पार्टी के सभी नेतागन, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सब को मेरा प्रिणाम आज यहाँ पे हमारी पार्टी क्या एक तरह से शीर शनेतागन मौजूद है, हमारे कांसलर्ज, मंत्री, MLA's, MPs और Senior Office Bearers हमें आज यहाँ क्यूं एकठा होना पड़ा, सबसे पहले मैं वो बताना चाहूंगा प्रधान मंत्री जी ने आम आदमी पार्टी को पूरी तरह से खत्म करने और कुचलने का इरादा बनाया है क्रश करने का इरादा बनाया है उसके लिए इन लोगों ने एक ओपरेशन चालू किया है अपने अंदर जिसका नाम है ओपरेशन जाडू ये मुझे कैसे पता चला बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो प्रधान मंत्री जी से मिलने जाते हैं उन में से कई ऐसे भी लोग है जो हमें भी जानते हैं उन से मिलके आते हैं और हमें भी जानते हैं उन्होंने बताया है और लगबग सब लोगों का एक ही वर्जन था कि प्रधान मंत्री जी ने छूटते ही आम आदमी पार्टी की बात शुरू की और उन्होंने कहा कि ये आम आदमी पार्टी वाले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं ये प्रधान मंत्री जी के शब्द है जो मुझे उन कई लोगों ने बताये जो उनसे मिलके आते हैं कि मोधी जी का कहना है कि ये आम आदमी पार्टी बहुत तेजी से बढ़ रही है इनके कामों की चर्चा पूरे देश में होने लगी है और आने वाले भविश्य में राष्ट्रियस तरपे और कई राज्यों के अंदर आम आदमी पार्टी बीजेपी के लिए कड़ी चुनौती हो सकती है इसलिए प्रधान मंत्री जी का मानना है और कहना है इसलिए जरूरी है कि इस पार्टी को अभी तुरंथ खतम कर दिया जाया है इसके पहले कि ये पार्टी ज़्यादा बढ़े और भविश्य में बीजे भविश्य में बीजेपी के लिए चिंदा मत करें चिंदा मत करें चिंदा मत करें इसके पहले इसके पहले कि आम आदमी पार्टी बीजेपी के लिए चुनौती बने बड़ी बने उसको यहीं पे कुछल देना जरूरी है उसके लिए उन्होंने उपरेशन जाडू चालू किया है इस उपरेशन जाडू के तहत आम आदमी पार्टी के बड़े नेताओं को गिरफतार किया जाएगा गिरफतार किया जा रहा है आने वाले समय में आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट को सीज किया जाएगा एडी का वकील और्री कोट में यह बयान दे चुका है कि चुनाव के तुरंट बाद आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट सीज किये जाएंगे यह मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा उनोंने का अभी सीज करने थे लेकिन अभी हम इनके सीज करेंगे तो इनको सिंपथी मिलेगी तो चुनाव के बाद वो आम आदमी पार्टी के बैंक अकाउंट सीज करेंगे और आम आदमी पार्टी को दफ्तर खाली कराके आम आदमी पार्टी को सड़क पिलाया जाएगा यह तीन प्लान इनोंने बनाए हैं हमारे निताओं को गिरफ्तार करने का हमारे बैंक अकाउंट सीज करने का हमारे दफ्तर को खाली कराने का उन्हें लगता है कि वो इस तरह से आम आदमी पार्टी को खतम कर देंगे उन्हें लगता है कि वो इस तरह से आम आदमी पार्टी का विनाश कर देंगे मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि ये आम आदमी पार्टी चंद लोगों की पार्टी नहीं है ये आम आदमी पार्टी 140 करोड लोगों के सपनों की पार्टी है आम आदमी पार्टी कोई पार्टी नहीं है जिस किसम के काम हम लोगों ने दिल्ली और पंजाब में कियें 75 साल के अंदर इस देश के लोगों ने ऐसे काम कभी नहीं देखे थे ये विचार धारा इस किसम के काम कि सरकार ऐसे भी चल सकती है सरकार इतनी मांदारी से भी चल सकती है ये बात, ये विचारधारा देश के अंदर बड़ी तेजी से फैल रही है और जो सपने सरकारों को लेके एक आम आदमी इस देश के अंदर देखा करता था वो सपने अब लोगों को सच होते वे नज़र आ रहे हैं, ये हो सकता है दिल्ली के अंदर पंजाब के अंदर हमने सरकारी स्कूल छिक करने चालू कर दिये दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूल शांदार कर दिये गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलने लगी ये मोधी जी नहीं कर पा रहे तो उन्होंने तै कि इनको रोको इनको गिरफतार कर लो, मनी सिसोधिया को गिरफतार कर लो, केजनीवाल को गिरफतार कर लो, इनके स्कूल बंद कर दो हमने दिल्ली के अंदर, पंजाब के अंदर ढीरों, महला क्लीनिक खूल दिये, सरकारिय अस्पतार ठीक कर दिये, लोगों के लिए फ्रीज इलाज का इंतिजाम कर दिया, मोरी जी नहीं कर पारे इन्होंEM का केज निवाल को गिरफ़तार करो इनके अस्पताल बंद करो इनके मुहला क्लिनिक बंद करो हमने दिल्ली में पंजाब में विजली मुफ्त कर दी वो इनसे नहीं हो पारी जहां जा हिनकी सरकार है ओर में घाड़े में चल रहे हैं इनके पास पैसा ही नही हैं हमने पैसा पीछा-पैसा कि भीजली स्री कर दी अब हम महिलाओं को लुजार 7 रूपे देने जा रहे हैं हर महीमें उनके खातों में 1000-1000 रुपे डलवाएंगे ये बात पूरे देश में फैलती जा रही है तेजी से मैं जहां जाता हूँ पूरे देश भर में घूम रहा हूँ इस टाइम मैं मैं जहां जाता हूँ लोग कहते हैं केज़िवाल जी आपने दिल्ली पंजाब में विचार है इसके नेताओं को तो गिरफ्तार कर लोगे इस विचार को कैसे गिरफ्तार करोगे विचार को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता गीता में भी लिखा है इसको कैद नहीं कर सकते इसको जला नहीं सकते इसको काट नहीं सकते इसको गीला नहीं कर सकते ये विचार है इसको कैद नहीं कर सकते ये चारों तरफ पैल रहा है पूरे देश के अंदर ये एक ऐसा विचार है जिसका विनाश नहीं किया जा सकता ये अपने आप पैलता जा रहा है विचार मैं प्रधान मंत्री जी को कहना चाहता हूँ आप एक नेता को गिरफतार करोगे मेरी भारत मा की कोक इतनी ज़्यादा वो है कि सो नेता पैदा होंगे इस कोक से आप एक केजरीवाल को गिरफतार करोगे सो केजरीवाल पैदा होंगे इस देश के अंदर हजार केजरीवाल पैदा करेगी मेरी भारत मा आप करके देख लो पिछले कुछ सालों में जब से हम 2015 से सप्ता में आएं कितने आरोप लगाए इन्होंने कितने केजरीवाल भष्टा चारी है केजरीवाल ने बसों में घोटाला कर दिया पानी में घोटाला कर दिया बिजली में घोटा पता नहीं कितने आरोप लगाए कुछ नहीं चिपका कुछ नहीं चिपका जनता बेवकूफ थोड़ी है कुछ नहीं चिपका इन्होंने इतने आरोप लगाए अब कह रहे हैं कोई शराब घोटाला हो गया शराब घोटाला हो गया जनता पूछ रही है इन से अब मैं हमें जवाब देने की जनता पूछ रही है भी शराब घोटाला हो गया पैसा कहा है कहा गया वो पैसा खुदी जाके ये सुप्रीम कोट में कहते है हाँ जी पैसे की तो कोई रिकवरी नी होई तो क्या हवा में हो गया क्या शराब गोटाला कहीं बाकी रेडवेड मारते हैं ये कहीं नोटों की गड़ियां मिलती हैं कई ज्वेलरी मिलती है यहां तो कुछ भी नहीं मिला चवन्नी नहीं मिली कहते हैं सौ करोड का गोटाला हो गया हजार करोड का हजार रुपे भी नहीं करो पिछले 2022 में जब पंजाब चुना हुए थे इन्होंने एक अब बोहर के अंदर रैली में चुनाव के तीन दिन पहले प्रधान मंत्री जिन्हें अपने मूँ से बोला था वहां जाके अब बोहर की रैली में केजरीवाल खालिस्तानी आतंकवादी है केजरीवाल केजरीवाल खालिस्तानी बनाके वहां का प्रधान मंत्री बनना चाहता है इतनी वाहियात और इतनी बेवकूफी वाली बात आप प्रधान मंत्री के मूँ से सुनते हैं तो हमें दया आती है अपने देश के अंदर की कैसे प्रधान मंत्री हैं इस तरह से जिस तरह से बेतुक और अभी तो देखना 25 तारीक को दिल्ली का चुनाव है एक तारीक को पंजाब का चुनाव है आने वाले 10-15 दिन के अंदर ये कैसी कैसी मनगड़नत बाते लेके आते हैं ये लोग ऐसी और बहुत सारी बाते आने वाले ये किसी भी हद तक जा सकते हैं ये किसी भी नीचिता तक गिर सकते हैं ये लोग कुछ भी कर सकते हैं आने वाले समय में आप लोग सतर करें न आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी का एक एक नेता आग से गुजर के निकला अगनी परिक्षा देके आया है हम वो लोग हैं जो खुद बखुद हमें पता चलता है हमारा कोई ब्रश्टा चार कर रहा खुद ही निकाल देते हैं कई बार ऐसे किस्से हुए जब दिल्ली के एक मंतरी को निकाल दिया पंजाद के एक मंतरी को जेल भेज दिया खुद बखुद हम निकाल देते हैं अब पिछले दो साल से इन्हों ने हमारे नेताओं को गिरफ़तार करना चालू किया इन्हों ने मेर को गिरफ़तार कर लिया इन्हों ने संजे सिंग को गिरफ़तार कर लिया इन्होंने सतिंदर जैन को गिरफ़तार कर लिया इन्होंने अब ये कल मेरे पिये को गिरफ़तार कर लिया मेरे पिये तक को गिरफ़तार कर लिया अब रागव चड़ा बाहर से आए हैं परसो कहरें उसको भी गिरफ़तार करेंगे कह रहें आतीशी जी को गिरफ़तार करेंगे सौरब जी को गिरफ़तार करेंगे कह रहें कहलाइश यलोत को गिरफ़तार करेंगे तो मैं आज हम सब लोग इकठे हुए है प्रधान मेंत्री जी को कहना चाहता हूँ आप एक एक करके एक एक करके दुखी हो रहे हो हम सारे आज़ाते हैं आज आज आप हम सबको गिरफ़तार करके देख लो हम कोई दरने वाले नहीं है मैं जेल में था पचास दिन उस समय का मैंने पूरा सदुप्योग किया दो बार गीता पड़ी पूरी गीता और गीता भी जैसे शलोक का अर्थ होता है के वल वो अर्थ नी मैंने वो एक एक शलोक के तीन तीन चार चार पेज का विस्तरित वर्नन जो है वो डीटेल्ड गीता दो बार पड़ी एक बार रमायन पड़ी पूरा आप हमें सब को जेल में भेज दो और एक बार करके देख लो कि आम आदमी पार्टी का विनाश होता है या आम आदमी पार्टी और बड़ी बनती है एक बार करके देख लो मोधी जी अभी हम सारे जने यहां से चलेंगे शांती से चलेंगे कोई शोर शराबा नी मैं सबसे आगे रहूंगा मेरे पीछे पीछे सब चलेंगे अगर हमें बीजेपी हेड़कॉाटर तक जाने देंगे हम वहां तक जाएंगे नहीं जाने देंगे जहां रोकेंगे हम वहीं रुक जाएंगे वहाँ सड़क पे बैढ़ जाएंगे आदा घंटा बैठेंगे इंतजार करेंगे अगर वो हमें आके गिरफतार करते हैं अगर वो आके गिरफतार नहीं करते तो यह आज उनकी हार होगी यह उनकी हार होगी आदे घंटे के बाद हम उठके वापस आ जाएंगे, ठीक है, आदे घंटे बैठेंगे, मैं आप सब लोगों को कहना चाहता हूं, आने वाले समय में बहुत बड़ी चुनोतियां आने वाली हैं, उन सभी चुनोतियों के लिए संघर्ष करने के लिए आप लोग तयार रहना, एक ही चीज याद रखना, जितनी बड़ी बड़ी चुनोतियां पास्ट में हमारे को प्रास आई, और जितने बड़े बड़ी मुसीबतें आई, और जितना आराम से हम लोग उसमे से निकल गए, ये कोई चमतकार से कम नहीं है, दस साल की पार्टी का जिस तरह से विस्तार हुआ, ये कोई चमतकार से कम नहीं है, ये केवल एक ही चीज की वज़े से है, उपर वाले का हाथ आपके उपर है, बजनंग बली का हाथ आपके उपर है, अगर ये हाथ नहीं होता, आज तक हम खतम हो गए होते, इतने बड़ी चुनोतियां आई हैं हमारे जिंदगी में प बहुत बड़ी बड़ी चुनोतियां आएंगी, लेकिन उन सारी चुनोतियों से निकल जाएंगे, क्योंकि हमारी मन्शा, हमारी इंटेंशन साफ है, हम देश ठीक करना चाते हैं, हम समाज के लिए काम करना चाते हैं, आज भगवंतमान साब को भी आना था, उनका फोन आया तो कल आप आजाना फिर गिरफ्तार होने के लिए